दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। और साथ ही अपनी तरफ़ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दे।
आज की पहली खबर, बिहार में जिला प्रशासन ने जारी किया नया निर्देश। बिहार में अब सुबह नौ बजे से पहले खुल सकेंगे स्कूल। जी हाँ, बिहार में अब स्कूल सुबह नौ बजे से पूर्व भी खुल सकेंगे, साथ ही शाम तीन बजे के बाद भी कक्षाएं चलाई जा सकती है। इसको लेकर पटना डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने नया आदेश जारी कर दिया है। इसमें कहा गया कि ठंड को देखते हुए जिले में छह फरवरी 2022 को शैक्षणिक गतिविधियों को लेकर जो प्रतिबंध लगाया गया था उसे इक्कीस फरवरी के प्रभाव से निरस्त किया जाता है। पिछले प्रतिबंधों में कक्षाओं को सुबह नौ से पहले और दोपहर तीन बजे के बाद चलाने पर रोक लगा दी गई थी। अब उन प्रतिबंधों को हटाने के बाद इक्कीस फरवरी से स्कूलों की कक्षाएं पूर्व की तरह चल सकेगी। मालूम हो कि जिले के अधिकांश स्कूलों में पहले नौ बजे से लेकर तीन बजे तक कक्षाएं चल रही थी। अगली बड़ी खबर, बिहार में तीन दिन बाद पूरी तरह बदल जाएगा मौसम। पटना मौसम केंद्र ने जारी किया ये पूर्वानुमान। जी हाँ, बिहार में पछुआ हवा का प्रभाव बना हुआ है जो अगले तीन दिनों तक बना रहेगा। इस दौरान प्रदेश का मौसम शुष्क होने के साथ ही पारे में कोई खास बदलाव नहीं होगा। उसके बाद पूर्वी हवा चलेगी, जिससे तापमान में तीन से चार डिग्री की वृद्धि के आसार है। मौसम विभाग की माने तो पूर्वी हवा प्रदेश में चलने के कारण थोड़ी बहुत उमस की स्थिति बनी रहेगी। हवा का रुख बदलते ही राज्य के कुछ जिलों में हल्की बारिश के भी आसार है। हालांकि बारिश थमते ही तापमान धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के सरकारी स्कूलों में 26 फरवरी से नौवीं की परीक्षा, शिक्षा विभाग ने हर क्लास के लिए जारी किया शेड्यूल। जी हाँ, बिहार में इंटर यानी बारहवीं की परीक्षा खत्म हो चुकी है, मैट्रिक की परीक्षा शुरू हो चुकी है। इसके खत्म होते ही नौवीं की परीक्षा शुरू हो जाएगी। इसके बाद पहली से आठवीं कक्षा तक की परीक्षाओं के लिए शिक्षा विभाग ने तारीख निर्धारित कर ली है। स्कूलों की वार्षिक परीक्षाओं के लिए सभी जिलों में तैयारी चल रही है। नौवीं की परीक्षा 26 फरवरी से ली जाएगी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से निर्देश जारी किए जाने के बाद नौवीं की परीक्षा सफलतापूर्वक आयोजित करने की तैयारियां प्रारंभ कर दी गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में नल खराबी को दूर करने के लिए मरम्मती दल का होगा तैनात, हर पंचायत भवन में खुलेगा स्टोर। जी हाँ, राज्य भर में नल जल योजना का काम निन्यानवे प्रतिशत पूरा हो चुका है। ऐसे में राज्य सरकार ने पीएचडी को निर्देश दिया है कि योजना से लाभुकों को नियमित रूप में पानी मिले, इसको लेकर प्लान तैयार कर काम शुरू करे। साथ ही विभाग ने योजना में खराबी आने के बाद उसे तुरंत ठीक करने के लिए सभी पंचायत भवनों में एक स्टोर खोलने का निर्णय लिया है और यहाँ पर नल जल योजना से संबंधित सभी पार्ट को रखा जाएगा ताकि खराबी को दूर करने के मरम्मती दल को खोजने की जरूरत नहीं पड़े। योजना में आई खराबी को ठीक करने के लिए चलंत मरम्मत दल को रखा गया है। यहाँ पर मरम्मत दल में दो दो लोगों की टीम होगी जो कि शिकायत मिलने के बाद तुरंत काम पर भी चले जाएंगे और गड़बड़ी को ठीक करने के बाद उसकी तस्वीर लेकर विभाग को ऑनलाइन भेजेंगे।
बड़ी खबर, जल्द पटरियों पर दौड़ेगी बिहार स्पेशल टूरिस्ट ट्रेन। रामेश्वरम से लेकर जगन्नाथपुरी का कर सकेंगे दर्शन। तेरह हजार दो सौ तीस रुपये में तेरह रात और चौदह दिन की हो गई यात्रा। जी हाँ, बिहार में पर्यटकों की मांग पर पुनः आस्था सर्किट स्पेशल ट्रेन आने की योजना बनाई गई है। Indian railway catering tourism corporation limited Bharat सरकार की ओर से आगामी दो मार्च से लेकर पंद्रह मार्च तक Aastha circuit special tourist train का परिचालन किया जाएगा। बिहार शरीफ में शनिवार के दिन प्रेस वार्ता कर आईआरसीटीसी के क्षेत्रीय प्रबंधक राजेश कुमार ने बताया कि कोविड 19 प्रोटोकॉल का पालन करते हुए यह पूरी यात्रा कराई जाएगी, जिसमें बिहार के विभिन्न स्टेशनों पर टूरिस्ट बोर्डिंग स्थल बनाए गए हैं। यह यात्रा तेरह रात और चौदह दिन की रहेगी, जिसमें तेरह हजार दो सौ तीस प्रति व्यक्ति यात्रा शुल्क रखा गया है। आपको बता दें कि टूरिस्ट बोर्डिंग स्थल जयनगर, मधुबनी, दरभंगा, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, पटना, बख्तियारपुर, बिहार शरीफ, राजगीर, गया, कोडरमा, बोकारो, हटिया, राउरकेला और झारसुगुड़ा होते हुए रामेश्वर से लेकर जगन्नाथपुरी तक रहेगी। साथ ही आपको बता दें कि यात्रा के दौरान रामेश्वरम, मदुरई, कन्याकुमारी रॉक, कन्याकुमारी मंदिर दर्शन एवं त्रिवेंद्रम, मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग एवं जगन्नाथपुरी का दर्शन कराया जाएगा। बड़ी खबर, मगही और भोजपुरी भाषा पर झारखंड सरकार के फैसले पर गुस्से में नीतीश कुमार, कहा यह सिर्फ एक राज्य की भाषा नहीं, पता नहीं किसके कहने पर लिया निर्णय। जी हाँ, झारखंड में भोजपुरी और मगही को दो शहरों की क्षेत्रीय भाषा से हटाए जाने के सोरेन सरकार के फैसले पर बिहार में राजद ने भले ही चुप्पी साध ली है, लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस फैसले को लेकर खासे नाराज है। दिल्ली गए बिहार के मुख्यमंत्री ने कहा कि मैं हैरान हूँ। सीएम ने कहा कि अगर कोई भोजपुरी भाषा को लेकर ऐसा कर रहा तो मुझे लगता है कि वह राज्य के हित में काम नहीं कर रहा है, इसका नुकसान उन्हें खुद उठाना होगा। उन्होंने कहा कि बिहार और झारखंड दोनों एक ही साथ रहे हैं, दोनों राज्य अलग होने के बाद भी हम अलग नहीं हैं, एक साथ है। वह कह रहे कि यह हमारी भाषा नहीं है, जबकि यह दोनों राज्यों की भाषा है। दोनों राज्यों के बॉर्डर पर यह भाषा बोली जाती है। जहां तक मगही भोजपुरी की बात है, यह सिर्फ एक राज्य की भाषा नहीं है, यह यूपी में भी बोली जाती है, दूसरे देशों में भी बोली जाती है। नीतीश कुमार ने कहा कि बताइए, दोनों राज्यों में बोले जाने वाली भाषा को लेकर ऐसा वो सोचते हैं, मैं हैरान हूँ। गौरतलब है कि झारखंड के हेमंत सोरेन सरकार ने प्रदेश के सभी जिलों में बोली जाने वाली क्षेत्रीय भाषाओं की एक सूची जारी की है, जिसमें बोकारो और धनबाद जिले से भोजपुरी और मगही को अलग कर दिया गया है। बड़ी खबर, बिहार में साढ़े तीन लाख शहरी गरीबों को मिलेगा अपना घर, दो लाख रुपए तक अनुदान दे रही है सरकार। जी हाँ, बिहार में शहरी गरीबों को अपना घर देने की प्रक्रिया तेज हो गई है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत राज्य के शहरी निकायों में तीन लाख चौवन हजार एक सौ बिरासी आवासों की मंजूरी प्रदान की गई है। इनमें से दो लाख सत्रह हजार आठ सौ सैंतीस इकाइयों का निर्माण कार्य शुरू हो गया है। इसमें संतावन हजार एक सौ तीन आवासीय इकाइयां बनकर तैयार हो गई है। हाउस फॉर ऑल स्कीम के तहत इसकी शुरुआत 2015 में हुई थी, जिसकी मिशन अवधि इस साल मार्च तक है। सरकार इस योजना को आगे विस्तार देती है या नहीं, यह तो बाद में ही पता चल पाएगा।
बड़ी खबर, बिहार पुलिस में सिपाही भर्ती के लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा की तिथि जारी, प्रवेश पत्र ऐसे हासिल करे। जी हाँ, बिहार पुलिस में सिपाही बनने के लिए कोशिश कर रहे युवाओं का सपना पूरा होने वाला है। केंद्रीय चयन परिषद बिहार ने बिहार पुलिस में 8,415 पदों पर नियुक्ति के लिए पीईटी का नया कार्यक्रम जारी कर दिया है। इसके तहत अब 24 फरवरी से पीईटी आयोजित की जाएगी। इसके लिए रोल नंबर के अनुसार अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। शारीरिक दक्षता परीक्षा का यह क्रम अप्रैल महीने तक चलेगा। इस दौरान गड़बड़ी रोकने के लिए कई स्तर पर इंतजाम किए गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शारीरिक दक्षता परीक्षा को लेकर पूर्व में जारी प्रवेश पत्र ही मान्य होंगे। इसके लिए अलग से प्रवेश पत्र नहीं जारी किए जाएंगे। इसके अलावा आपको बता दें कि बिहार में सिपाही भर्ती के लिए शारीरिक परीक्षा गर्दनी बाग स्थित शहीद राजेंद्र प्रसाद सिंह राजकीय उच्च विद्यालय में होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में किसानों को कृषि फीडर से अब रात में नहीं मिलेगी बिजली, दिन में आठ घंटे आएगी लाइट। जी राज्य में किसानों को कृषि फीडर से खेत में पटवन को मिलने वाली बिजली अब रात में नहीं मिलेगी, अब सिर्फ दिन में ही उन्हें आठ घंटे बिजली मिलेगी। बिजली कंपनी कृषि फीडर से उपलब्ध कराए जाने वाले बिजली के सिस्टम को नए सिरे से रेगुलर ही है। इस पर उच्च स्तर पर विमर्श हो चुका है, जल्द यह नई व्यवस्था लागू होगी। बिजली कंपनी के आला अधिकारियों ने बताया कि सिस्टम तैयार किया जा रहा है, पटवन के लिए दिन में ही आठ घंटे बिजली उपलब्ध करा दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, वीआईपी सभी सीट पर लड़ेगी एमएलसी चुनाव, मुकेश सहनी बोले सीएम और पीएम से पूछकर करेंगे क्या। जी हाँ, बिहार में 24 सीटों पर होने जा रहे एमएलसी चुनाव में एनडीए और महागठबंधन में सीटों का बंटवारा हो गया है। एनडीए के सहयोगी बिहार सरकार के मंत्री और वीआईपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी को एमएलसी चुनाव में एक भी सीट नहीं मिली है, जिसके बाद मुकेश सहनी सभी चौबीस सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारने की बात कर रहे हैं। बिहार सरकार में मंत्री मुकेश सहनी ने साफ साफ कह दिया कि हम बिहार में बीजेपी से बगावत नहीं चाहते हैं, लेकिन हम पार्टी का विस्तार करने के लिए हर जगह चुनाव लड़ेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यूपी चुनाव में मुकेश सहनी एनडीए से अलग होकर चुनाव लड़ रहे हैं। बड़ी खबर, बिहार में रेल हादसा, स्टेशन पर खड़ी ट्रेन में लगे भीषण आग, धो धो कर जलने लगे स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस की बोगियां। जी हाँ, बिहार के मधुबनी रेलवे स्टेशन पर सुबह सुबह बड़ा हादसा हो गया। स्टेशन पर खड़ी स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस में अचानक आग लग गई, लेकिन इस हादसे में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। जानकारी के अनुसार दिल्ली से आने वाले स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस में आग लगी है। देखते ही देखते आग की लपटें तेज होती चली गई और ट्रेन धो धो कर जलने लगी। गनीमत यह रही कि जब ट्रेन में आग लगी तो, तो वह पूरी तरह से खाली थी। स्टेशन पर मौजूद लोगों और कर्मियों ने तुरंत आग बुझाने की कोशिश शुरू कर दी। इसी बीच दमकल विभाग की गाड़ियां मौके पर पहुंच गई और आग पर काबू पाने का प्रयास किया।
बड़ी खबर, पिता लालू के लिए न्याय यात्रा निकालेंगे तेज प्रताप। 21 फरवरी से निकलेगी यात्रा। झंडे पोस्टर पर दिखेगा नया लोगो, लिखा है सजा नहीं साजिश। जी हाँ, लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने उनके लिए न्याय यात्रा निकालने का ऐलान किया है। इसके लिए नया लोगो जारी किया गया है। इस नए लोगो में न्याय के चिन्ह के रूप में तराजू दिखाया गया है। साथ ही लालू प्रसाद यादव की चश्मा लगे हुई तस्वीर भी इसमें है। लोगों में कहा गया है कि सजा नहीं साजिश। स्पष्ट है कि तेज प्रताप यादव इस बात का प्रचार प्रसार करेंगे कि लालू प्रसाद को साजिश के तहत फंसाया गया है। साथ ही दी जा रही सजा भी साजिश का हिस्सा है। यह न्याय यात्रा 21 फरवरी से निकलने वाली है। बड़ी खबर 27 मार्च से हो सकती है आईपीएल की शुरुआत। लीग मैच मुंबई, पुणे और प्लेऑफ मुकाबले अहमदाबाद में होंगे। जी हाँ, आईपीएल 2022 की शुरुआत 27 मार्च से हो सकती है और टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला 28 मई को खेला जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आईपीएल के सभी मुकाबले अहमदाबाद, मुंबई और पुणे के छह मैदानों पर खेले जा सकते हैं। वहीं लीग स्टेज के सभी सत्तर मुकाबले महाराष्ट्र और प्ले ऑफ के मैच अहमदाबाद में खेले जाएंगे। और अंत की बड़ी खबर, बिहार के युवा क्रिकेटर सकीबुल को सचिन ने दी बधाई, लिखा keep it up. Debut match में ट्रिपल सेंचुरी जड़ बनाया था विश्व रिकॉर्ड। जी हाँ, पूर्वी चंपारण के लाल युवा क्रिकेटर सकीबुल गनी के डेब्यू मैच में तेरह शतक जड़ कर विश्व रिकॉर्ड बनाने वाले बेमिसाल पारी ने बल्लेबाजी के सर्वकालिक दिग्गज सचिन तेंदुलकर को भी उनका मुरीद बना दिया है। सचिन ने ट्वीट कर सकीबुल को जोरदार प्रदर्शन के लिए बधाई दी है और उनका हौसला बढ़ाते हुए लिखा है कि कीप it up. उन्होंने अपने ट्वीट में सकीबुल की शानदार पारी की तस्वीर भी लगाई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि झारखंड के क्षेत्रीय भाषाओं की सूची से भोजपुरी और मगही को बाहर करने के फैसले पर आप क्या कहना चाहते हैं? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।